ओम नमस्ते जी, मैं Agni Dev Arya है। आज का हमारा विषय है कि हस्तमैथुन अप्राकृतिक है, ये गलत है, नौजवान को पतन की ओर ले जाने वाला है। लेकिन जो लोग कहते हैं कि हस्तमैथुन स्वाभाविक है, प्राकृतिक है, सप्ताह में या महीने में एक बार कर लेना चाहिए, उनको मुंह तोड़ जवाब इस वीडियो में दिया जाएगा। सबसे पहली बात कि हस्तमैथुन होता क्या है। कहते हैं जो हमारी मूत्रेंद्रिय है, पेशाब करने का स्थान है, उसके साथ रगड़ करना, उसके साथ छेड़छाड़ करना हस्तमैथुन कहलाता है। अगली बात कि मूत्रेंद्रिय को और क्या कहते हैं हम? हम कहते हैं उन्हें जननांग, यानी कि जनन करने वाले अंग, यानी कि संतान पैदा करने वाले अंग वो होते हैं हमारे। अब ये बताओ, यदि हस्तमैथुन प्राकृतिक होता तो संतान पैदा करने के लिए महिला और पुरुष दोनों की जरूरत नहीं होती। अकेली महिला हस्तमैथुन करके संतान पैदा कर लेती या अकेला पुरुष हस्तमैथुन करके संतान पैदा कर लेता और ये प्रकृति का क्रम चलता रहता। यदि हस्तमैथुन प्राकृतिक है तो इस प्राकृतिक हस्तमैथुन से संतान पैदा होकर के ये प्रकृति का क्रम भी चलना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता और ये गलत है। ये हस्तमैथुन बिल्कुल सिद्धांत विरुद्ध है, अप्राकृतिक है, अस्वाभाविक है और बहुत ही पतन की ओर नौजवान को ले जाने वाला है। अगली बात पर आ जाइए, दूसरी बात पर। मन आज के समय में प्रकृति के सबसे नजदीक कौन है? पशु हैं, पशु पक्षी। मनुष्य की और पशु की चार चीजें मिलती हैं। कौन कौन सी? आहार, निंद्रा, भय और मैथुन। चार चीजें मिलती हैं। भूख मनुष्य को लगती है, भूख पशुओं को लगती है। नींद मनुष्य को आती है, नींद पशुओं को आती है। भय मनुष्य को होता है, भय पशुओं को होता है। और मैथुन यानी कि संतान पैदा करना, संभोग पशु पक्षी करते हैं, संभोग मनुष्य करता है। तो अब बात आई, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या आपको कभी पशु हस्तमैथुन करते देखे? बिना आ, मादा के वो ऐसे ही अपना वीर्य नष्ट करते देखे? यानी कि सबसे ज्यादा नजदीक वो हैं पशु। वो कभी भी अप्राकृतिक कार्य नहीं करते, वो प्रकृति के साथ जुड़कर रहते हैं। यदि ये हस्तमैथुन प्राकृतिक होता तो आपको पशु पक्षी भी ऐसे ही हस्तमैथुन करते दिखाई देते, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ मादा के साथ ही संबंध बनाते हैं। अगली बात मैं आपको एक और बता दूं, आपको आश्चर्य होगा कि एक कमाल की बात है कि पशु और पक्षी होते ना, ये बिना मौसम के कभी सेक्स या कभी संबंध नहीं बनाते, केवल मौसम में ऋतु अनुसार संतान पैदा करने के लिए संबंध बनाते हैं। यही चार चीजें मनुष्य में भी आती हैं। अब ये बताओ, मनुष्य में भी ये मैथुन की क्रिया होती है। यदि वो मनुष्य उसको कोई अश्लील वीडियो या अश्लील बातें या अश्लील कार्य ना दिखाए जाएं तो वो कभी भी हस्तमैथुन नहीं करेगा, कभी भी नहीं करेगा। उसके अंदर क्या होगा? स्वाभाविक होगा। क्या स्वाभाविक? वो संतान पैदा करने के लिए ही संभोग करेगा, वो हस्तमैथुन कभी भी नहीं कर सकता। और ये भावना आप सोचोगे ऐसा संभव नहीं है, तो ये Agni Dev Arya आपके सामने जीता जागता उदाहरण है भाई।
यदि इस वीडियो को चाहे मेरे साथ पढ़ने वाले, मेरे साथ खेलने वाले, मेरे बचपन के साथी या मेरी बड़ी उम्र के साथी, मैं सभी के सामने कह रहा हूं और छाती ठोक कर कह रहा हूं, मैंने जिंदगी में एक बार भी, फिर सुन लेना ध्यान से, जिंदगी में एक बार भी हस्तमैथुन नहीं किया। यदि ये हस्तमैथुन स्वाभाविक होता तो इसे मैं भी जरूर करता। क्यों नहीं करता? क्योंकि स्वाभाविक है, है, लेकिन स्वाभाविक ये नहीं है। जो लोग इसे स्वाभाविक कहते हैं वो बिल्कुल गलत कह रहे हैं। इस देश के नौजवानों को पतन की ओर ले जाने का कार्य कर रहे हैं, इस देश को निरंतर अधोपतन की ओर बढ़ा रहे हैं। तो इसलिए मैं निवेदन करना चाहता हूं साथियों, ये हस्तमैथुन प्राकृतिक नहीं है, ये स्वाभाविक है नहीं है। मैं तीसरी बात से और सिद्ध करता हूं। बताओ, भूख लगना स्वाभाविक है कि नहीं है? हमें भूख लगती है, बताओ हमें भोजन को देखकर ही भूख लगती है या भोजन ना हो, दिखाई ना दे तब भी भूख लगती है? समय होते ही भूख लगती होगी <clears throat> या ऐसा तो नहीं कि भोजन देखने पर ही भूख लगती हो। तो इसलिए भूख क्या है? स्वाभाविक है, वो प्राकृतिक है। यदि ठीक इसी तरह यदि हस्तमैथुन स्वाभाविक प्राकृतिक होता तो वो भी एक समय आने पर हमारी हस्तमैथुन करने की प्रबल इच्छा होती, लेकिन वो स्वाभाविक नहीं है। वो हमें कब इच्छा पैदा होती है? जब हमें अपने सामने कोई गंदा चित्र देखते हैं, कोई गंदी फिल्म देखते हैं या किसी महिला को की तरफ आकर्षित होते हैं, तब वो विचार पैदा होते हैं। तो ठीक इसी तरह ये बात यहां पर कट जाती है कि हस्तमैथुन स्वाभाविक नहीं है, ये प्राकृतिक नहीं है। ये गंदी चीजें देखने के बाद भी व्यक्ति की इच्छा होती है। आप इस बात को समझिए। लेकिन कुछ कहते हैं कि जब जैसे आयु बढ़ती है, चौदह पंद्रह वर्ष की आयु हो जाती है, हार्मोन चेंज होते हैं, तो उस समय प्रत्येक लड़का लड़की की हस्तमैथुन करने की इच्छा होती है और उसे अपनी इच्छा को नहीं दबाना चाहिए। बिल्कुल गलत कह रहे हैं ये लोग, मैं नहीं, मेरे साथ भी अनेकों नौजवान ऐसे हैं जिन्होंने जिंदगी में एक बार भी हस्तमैथुन नहीं किया। हमारे अंदर तो इच्छा पैदा नहीं हुई भाई, हमारी तो नहीं इच्छा हुई कि हम हस्तमैथुन करें। ये वो लोग हैं जिन्होंने बिल्कुल नाजायज लोग हैं, इन्होंने बिल्कुल गलत तरीके से अपनी संतान पैदा की हुई है और ये सारी बातें अपनी बुराई आने वाली पीढ़ियों पर भी थोपना चाहते हैं। तो इसलिए साथियों, जो ब्रह्मचारी होता है, जो चरित्रवान होता है, उसकी कभी भी हस्तमैथुन करने की इच्छा नहीं होती है। समझिए आप इस बात को। आप एक बात बताओ, सांस लेना, श्वास लेना स्वाभाविक है, हम लेते हैं श्वास, रोक भी नहीं सकते लंबा समय तक, इच्छा होगी तो क्या कभी ऐसा होता है कि हम हस्तमैथुन ना करें और मरने वाला हाल हो जाए? क्या ऐसा होता है? बिल्कुल भी नहीं होता। हमारा तो आज तक नहीं हुआ भाई, चौंतीस वर्ष के आसपास आयु हो गई है, थर्टी फोर ईयर्स, एक बार भी हस्तमैथुन नहीं किया, ना कभी सोचा, ना कभी मन में आई, एक बार एक बार भी मन में नहीं आई कि हस्तमैथुन कर ले, बिल्कुल भी नहीं आई। क्यों? क्योंकि ये तो अप्राकृतिक है, अस्वाभाविक है। लेकिन लोग और प्रश्न उठाएंगे क्या कहते जी ऐसा है, जब आप हस्तमैथुन को गलत बता रहे हो तो फिर संभोग को भी गलत बताओ, जो पति पत्नी संभोग करते हैं। मैंने कहा अरे पति और पत्नी को क्या मान रखा आपने? वहां पर पति और पत्नी को आप केवल शारीरिक स्तर मत समझिए उनका, वहां उनका आध्यात्मिक, मानसिक, आत्मिक मिलन होता है, केवल शरीरों का मिलन नहीं होता उनका। और क्या सोचते हो, पति और पत्नी में केवल रज और वीर्य का आदान प्रदान नहीं होता, वहां पर उनके गुणों का, उनकी उत्साह का, उनके आनंद का, उनके प्रेम का आदान प्रदान होता है। वो जो पति और पत्नी संबंध बनाते हैं उनके इसके पीछे उनका बहुत बड़ा उद्देश्य होता है कि हम इस राष्ट्र को उत्तम संतान देंगे जो राष्ट्र के कार्य को आगे बढ़ाए। और जो ये उनका उद्देश्य वासना नहीं होता, उनका उद्देश्य सुख भोग नहीं होता, उनका उद्देश्य इस राष्ट्र निर्माण का उनका उद्देश्य होता है। तो मैं आप सबसे निवेदन करना चाहता हूं, ये हस्तमैथुन बहुत खतरनाक है। अनेकों नौजवानों के प्रतिदिन मेरे पास मैसेज आते हैं कि मैं पतन की ओर जा चुका हूं, मेरा मरने का मन करता है, मैं आत्महत्या करने वाला हूं, मुझे बचा लो। ये हस्तमैथुन इतना खोखला कर देता है, इतना व्यक्ति को अंदर से थोथा कर देता है, वो कुछ कर भी नहीं पाता। और ये जो डॉक्टर कहते हैं ना, सप्ताह में एक बार हस्तमैथुन कर लो, करना चाहिए, महीने में एक बार करना चाहिए, इनको नंगे करूंगा मैं अगली वीडियो में प्रमाणों के साथ। इस देश के नौजवानों के साथ बहुत बड़ी साजिश चल रही है, हम सबका पर्दाफाश करेंगे, तो आप जुड़े रहिए और आपको अच्छे लगे तो आप अपना सुझाव भी दे सकते हो कमेंट में। धन्यवाद, नमस्ते जी।